अच्छे बनो बच्चपन से यही सिखाया जाता है यह अच्छे बनो बड़ों से सीखो देवो शर्माजी की बेटे की सरकारी नोक्री लग गई कुछ सीखो उनसे देखो तिवारी जी का लड़का है न वो अपने घरवालों की बात मान कर इंजिनिरिंग की त्यारी कर रहा है उसकी तरह अच्छा बनो और देखो शर्माजी का लड़का कैसे सब में घुल मिल रहा है कैसे सब में घुल मिल के रहता है वो कुछ उससे भी सीखो बात माना करो अच्छे बनो जैसा सब कहे वैसा किया करो क्योंकि तुम अभी छोटे हो और तुमें कुछ नहीं पता इस दुनिया के बारे में आज का वीडियो कुछ रोगों को रास नहीं आएगा पर मैं हिम्मत रखता हूँ वो सब कड़वी बाते बोलने की जिनको सच्चाई की चादर से ढखके हर किसी को बच्पन में ही परोज दिया जाता है और उस चादर के नीचे क्या होता है वही जो होता आया है मिडल क्लास मैल ऐसी बाते जिनको अच्छी बाते माना जाता है लेकिन वो बाते वो रूल्स इनसान को मिडल क्लास में ही रखते है आज मैं कहता हूँ कि बुरा बनना सीख लो आज मैं कहता हूँ कि तुम्हें वो नहीं करना जो तुम्हें चाबी वाली कार समझ के तुम से करवाय जाता रहा है पैसा कितना कीमती है तो फिर कोई मालिक बनने के लिए क्यों नहीं बोलता है हर कोई नोकरी पाने के लिए क्यों लाइन में खड़ा रहता है कुछ बड़ा करने के लिए कुछ अलग करना पड़ता है हर कोई जानता है ये बात हर कोई जानता है ये तो फिर वैसा ही क्यों करते हो जैसा ये भीड करती रहती है घर वाले सबजी मंडी में टमाटर की रेट पांच रुपे कम करवाने के लिए आदा घंटा खराब कर देंगे लेकिन घर पे आके अपने बच्चों को ये नहीं बोलेंगे कि बेटा पैसा ज्यादा जरूरी है पूरी सच्चाई जानके भी अपने बच्चों का होसला ये कहा कर नहीं बढ़ाएंगे कि बेटा मैंने कहता कि तो नोकरी करे लेकिन जो भी करे पूरी इमानदारी से करे पर वो कहेंगे क्या तिवारी जी के लड़के वो देखो एक्जाम निकाल लिया उसने तुमसे सब लोग ये बोलते होंगे कि घुल मिलके रहा कर जैसी दुनिया है वैसा बन के रहा कर लेकिन मैं ये कहता हूँ जैसी दुनिया है ना वैसा बनने की जरूरत नहीं है जिस लेवल पे दुनिया है उस लेवल पे रहने की जरूरत नहीं है बलकि उससे उपर रहने की जरूरत है और दुनिया से उपर उठने के लिए जुंड में रहने की जरूरत नहीं है उसके लिए अकेले तपश्या करने की जरूरत है लोग तुम्हें बोलेंगे कि तुम बड़े शर्माते हो किसी से बात नहीं करते उनको बोलने देना यार लोग तुम्हें कहेंगे कि इस काम में क्या रखा है उनको बोलने देना अगर तुम अपने रास्ते बस सही होना और लोग तुम्हें बुरा बताए तो इसका मतलब नजरे नीचे जुखाने का नहीं बलकि नजरे उपर उठाने का टाइम आ गया इस तरह की बुराई लेने में भखाई है क्योंकि किसे के कहने से तुम बुरे नहीं बन जाते और अगर कोई तुम्हें बुरा कहता भी है तो इसका मतलब तुम बुरे नहीं हो बलकि केवल तुम उनके जैसे नहीं हो अगर तुम अपनी तुम्हें तो पांच बजे उठना चाहिए तो बुरे बने रहो मेरे दोस्त इस बुराए में बहुत अच्छा ही छिपी है जीद फिक्स की आँखो से देखना बहुत फेस किया लाइफ में अच्छा बन के कुछ नहीं मिला रूल्स उनके लिए बनाये जाते हैं जो उसी लेवल में जीना और मनना चाहते हैं रूल्स को तोड़ना सीखो बुरा बनने का मतलब यह नहीं की गाली दो, मार पीट करो, किसी का अपमान करो बुरा बनने का मतलब है बड़ा अजीफ सा लग रहा है मुझे कहने में पर बुरा बनने का मतलब है कि जैसा बनना चाहते होना वैसा बनो और जैसा दुनिया तुमको बनते हुए देखना चाहती है वैसा कभी मत बनो जंगल में जो सीधा पेड होता है न वो सबसे पहले काटा जाता है आज की दुनिया में जो सबसे सीधा बन्दा होता है न उसको सबसे पहले दोखा मिलता है अगर किसी सांप में जहर भी ना हो तो भी वो फुफकारता रहता है क्यों? क्योंकि अगर किसी कुछ जराबी बना पड़ी न कि इस सांप में तो जहर ही नहीं है तो उसको वहीं पे मार देंगे अगर आपको कुछ गलत लग रहा है तो उसको गलत ही बोलो किसी के कहने से या जोर देने पे उसको सही मत बोलो क्योंकि गलत गलत होता है और आपके लिए क्या सही है ये आपको पता है अगर कोई आपकी सेल्फ रेस्पेक्ट में उंगली उठारा ना तो ऐसे लोगों की नजरों में बुरे बन जाओ और दूर हो जाओ किसी के आगे गुठने टेकने की जरूरत नहीं है अगर तुमारे इरादों में और तुमारी महनत में दम है ना तो सामने वाला बन्दा आके घुठने टेकेगा तुमारे सामने तुमसे सोरी बोलेगा तुमारे नाम के हजारों बन्दे इस दुनिया में लेकिन तुमारी परसनलिटी सबस्ते अलग है अगर कोई केवल इसलिए तुम्हें बुरा बता रहा है कि तुम उनके जैसे नहीं हो तो ऐसा बुरा बनने में बहुत बलाई है कोई दिक्कत नहीं है इस दुनिया में जब जब भी कोई बड़ा आदमी बना है ना जब जब किसी इनसान को ताली मिली है ना तो एक चीज और याद रखना कि उसने कभी ना कभी अपनी लाइफ में गाली जरूर खाई हो वो कभी ना कभी अपनी लाइफ में बुरा जरूर बना होगा जब कोज वो विशा अच्छा नहीं था जैसा दुनिया को लगता था कि अच्छा क्या होता है शबदों में चक्कर मत खाना कोल गोल हर बड़ा बनने वाला इंसान किसी ना किसी के नजरिये में बुरा जरूर बना है और वो क्यो बना है? Just because वो वैसा नहीं था जैसा दुनिया को लगता था कि अच्छा क्या होता है अगर तुम्हारा मन नहीं है किसी के साथ घुमने जानेगा तो मज जाओ अगर किसी रिलेशन्स्टिप में इज़्जत से ज़्यादा अपमान मिल रहा है न तो मत घसीटो यार अतनी इज़्जत को और उस जबरदस्ती के रिष्टे को तुम्हें बुरा बताया जाएगा पर किसी के कहने से क्या होगा जब बारिश होती है न तो आदे लोग खुश होते हैं और आदे लोग गाली जते हैं एथोड़ा सा और उप जाती तो क्या हो जाता अगर तुम्हारे लिए पढ़ाही से ज़्यादा जोब जरूरी है तो यार जोब करो जोब से ज़्यादा जरूरी खुद का बिजनिस करना है तो बिजनिस रन करो और बिजनिस करने से ज़्यादा पढ़ाही जरूरी है तो पढ़ाही करो How simple it is Don't make it जवरदस्ति यार कि दुनिया नहीं करने देती मेरी बात कान खुलके सुनो आज तक इस दुनिया में ऐसी कोई चीज नहीं बनी है जिसको इस दुनिया का हर इंसान अच्छा बताए कोई ना कोई जरूर होगा जो उसको बुरा बताएगा तो अगर तुम्हें कोई बुरा बता रहा है तो don't worry इसने कोई फरक नहीं पढ़ने वाला पर केसी से पढ़ेगा कि आपके इरादे कैसे हैं और आपका मकसद क्या है इसके लावा और कोई फैक्टर नहीं इस ब्रहान में जो अच्छे बुरे का क्राइटेरिया डिसाइड कर सके अच्छे और बुरे का सबका ओपीनिया नेलग लग होता है अगर आपके नेजर में आप अच्छे हो तो देट्स गूट और आपके नेजर में अगर आप बुरे हो लेकिन अपनी जगवे सही हो तो देट्स अलसो गूट अच्छा बनना है तो खुद के दिल से अच्छा बनो अपने रूल्स खुद बनाओ, क्योंकि लाइफ तुमारी है, मकसद तुमारा है, नाम तुमारा है, कुछ मिलेगा तुम्हे मिलेगा, कुछ नुकसान होगा, तुम्हे नुकसान होगा, मैं आपको कभी बुरा कहके नहीं पुकारूंगा, क्योंकि मेरे सपनों के लिए मैं सबी को दिल से धन्यवाद आगे बढ़ते रहिए और देश में खुद के साथ साथ दुनिया में देश का नाम कीजिए जैहिंद वंदे मात्रम करना लुदर क साथ जीट फिक्स